हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें रश्मि ब्लॉग यूट्यूब चैनल और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। आज मैं आपको बता रही हूँ राजस्थानी मटकाचरे का अचार गांव में कैसे डाला जाता है। गांव के लोग जो होते हैं ना, मटकाचर होते हैं ना, जो खेतों के अंदर काचर होते हैं बड़े बड़े, उनका जो अचार है वो कैसे डाला जाता है और ये कितने दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, कैसा बनता है, तो चलिए देखते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता ही है। तो चलिए देखते हैं मटकाचर और लाल मिर्च का टेस्टी तीखा अचार। ये देखिए, ये है मटकाचर। तो आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहें बना सकते हैं, जितने काचर लेने उतना ही आपको तेल बॉईल करके रखना है। और ये मसाले सौंफ, कलौंजी, हल्दी, हींग, लाल मिर्च और नमक। तो इस तरह मसाला लेना है। तेल को पहले ही गर्म करके ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो सबसे पहले कचर को धो करके और अच्छे से धूप में सुखा लें। पूरा अच्छे से इनको वॉश करना है, धो लेना है, फिर अच्छे से सुखा लेना है कपड़े से पोंछ करके, सूखे कपड़े से, फिर इस तरह से उसको काट लेना है। आपको यहाँ पे छीलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। तो आप काचर को इस तरह से तोड़ लें। तो सारे काचर तोड़ करके तैयार कर लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हो ये ली है जो हरी मिर्च होती है ना, वो थोड़ी कलर में थोड़े दिनों के बाद में लाल मिर्च हो जाती है। तो ये मार्केट में आपको मिल जाती है लाल मिर्च। तो तीखी और स्पाइसी मिर्च लेना यहाँ पे, तो आपका जो अचार है वो खट्टा तो वैसे काचर की वजह से हो ही जाएगा। यहाँ पे स्पाइसी करने के लिए ये लाल मिर्च हम डाल रहे हैं। तो इसको आप इस तरह से टुकड़ों में तोड़ लें। इसको लाल मिर्च को भी हमने धो करके वॉश करके साफ कर लिया था। एकदम से सूखा करके लेना है दोनों चीज़ों को, पानी का बिल्कुल भी टच नहीं करना है और सूखा करके लेना है। तो सारी लाल मिर्च को भी हमने कट कर लिया है। अब हम इसके अंदर मसाला ऐड करेंगे। तो ये लिया है लाल मिर्ची का पाउडर, नमक, काला जीरा, कलौंजी, और सौंफ। यहाँ पे हम राई नहीं डाल रहे हैं, राई का जो पाउडर होता है ना वो नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि राई बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाती है काचर के अंदर डालने से, इसलिए काचर के अचार में राई नहीं डाली जाती। और ये ले रही है हींग पाउडर। तो हींग पाउडर, कलौंजी, नमक, हल्दी, लाल मिर्च ऐसे डाल करके और सबको अच्छे से मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद आप इसे एक दिन के लिए बड़े से बर्तन में डाल करके धूप में रख दीजिएगा और उस दूसरे दिन के बाद आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट अचार बनता है और आप इसे महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है, साथ में डाल दिया है सारा का सारा तेल भी।
तो इस तरह से तेल में मिक्स करके सारे मसाले, फिर आप इसे एक दिन के लिए यानी चौबीस घंटे के लिए धूप में रख दें। एक से दो दिन धूप में रखने के बाद आप इसे खाने में यूज़ ले सकते हैं। बहुत ही टेस्टी काचर का अचार बन करके रेडी हो जाता है। तो मैं इसे धूप में रख देती हूँ दो दिन के लिए और दो दिन के बाद ये बहुत ही बेहतरीन सा अचार देखिए इस तरह का तैयार हो जाता है। तो दोस्तों दो दिन हो चुके हैं इसको धूप में रखे हुए, आप देख सकते हो अचार बहुत ही बढ़िया से तैयार हो गया है। तो अब हम इसे खाने में यूज़ ले सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब।